नमस्कार, मैं प्रिया, धड़ाधड़ 30 खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। बिहार में जातीय जनगणना को लेकर प्रधानमंत्री ने हाल ही में सीएम नीतीश के पत्र मिलने की बात कही थी, जिसके बाद नीतीश कुमार ने कहा कि वो जातीय जनगणना पर अपने स्तर पर कोई फैसला लेने से पहले आदरणीय प्रधानमंत्री के फाइनल जवाब का इंतजार करेंगे। कोरोना काल के बाद जेईई मेन के चौथे परीक्षा 2021 के परीक्षा का आयोजन 26 अगस्त से शुरू होने वाला है, जिसके तहत अब यह परीक्षा 26, 27 और 31 अगस्त और 1 सितंबर को आयोजित की जाएगी। इसको लेकर जल्द ही एडमिट कार्ड भी जारी कर दिया जाएगा। आरसीपी सिंह के पटना आने के साथ ही शक्ति परीक्षण की चर्चा शुरू हो गई है, जिस पर सीएम नीतीश ने कहा कि जदयू में क्या चीज शक्ति परीक्षण करेगा, समाचार देखकर हमें हंसी आती है। जदयू में ऐसी कोई बात नहीं है कि पार्टी के अंदर मतभेद है, कोई भ्रम में ना रहे, पार्टी में सब कुछ ठीक है। कांग्रेस पार्टी छोड़ने वाली पूर्व सांसद सुष्मिता देव तृणमूल कांग्रेस में जल्द ही शामिल होने वाली है, जिसके तहत वो असम का चेहरा होंगी, जिसके तहत उन्होंने आज ही कैमेक्स स्ट्रीट में टीएमसी के राष्ट्रीय महासचिव अभिषेक बनर्जी के साथ कोलकाता में बैठक की। इसके साथ ही उन्होंने ममता बनर्जी से भी मुलाकात की है। बीते दिन बिग बॉस OTT का पहला संडे का वॉर प्रसारित हुआ। इस दौरान करण जौहर भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री की अभिनेत्री अक्षरा सिंह का समर्थन करते नजर आए, जिसके तहत उन्होंने कहा कि भोजपुरी इंडस्ट्री अलग नहीं है, हम सभी भारतीय सिनेमा का हिस्सा है और भारतीय सिनेमा का सम्मान करना हम सबका फर्ज है। रोहित शर्मा के आउट होने पर क्रिकेटर वीवीएस लक्ष्मण ने नाराजगी जताई है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि लॉर्ड्स टेस्ट मैच के चौथे दिन इंग्लैंड के तेज गेंदबाज मार्क वुड के खिलाफ भारतीय ओपनर रोहित शर्मा उनके शॉर्ट बॉल ट्रैप में फंस गए हैं। उन्होंने डिप स्क्वायर लेग के ऊपर से छक्का मारने की कोशिश की, लेकिन मोइन अली के हाथों कैच आउट हो गए। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना की बिहार में शुरुआत हो चुकी है। भाजपा दफ्तर में इस दौरान उत्सवी माहौल देखने को मिला। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने योजना की विधिवत शुरुआत की। इस दौरान पार्टी दफ्तर को दुल्हन की तरह सजाया गया था। हाल ही में कांस्य पदक अपने नाम करने वाली पीवी सिंधु ने प्रधानमंत्री मोदी के साथ आइसक्रीम खाने की इच्छा जताई थी, जो कि पीएम मोदी ने पूरी कर दी है। इस बाबत सभी ओलंपिक खिलाड़ियों को दी गई हाई टी पार्टी में सभी ओलंपिक विजेता खिलाड़ियों से पीएम ने मुलाकात भी की। आगामी आईपीएल में ऑस्ट्रेलिया के खेलने का रास्ता साफ हो गया है। ऑस्ट्रेलियाई मीडिया के अनुसार David Warner, Steve Smith, Glenn Maxwell, Marcus Stoinis जैसे खिलाड़ी आईपीएल में खेलने जा रहे हैं। वहीं केकेआर का जोश ठंडा पड़ा हुआ है, क्योंकि केकेआर के प्रमुख खिलाड़ी पैट कमिंस ने खेलने से मना कर दिया है। योग गुरु बाबा रामदेव के खिलाफ एलोपैथी पर आपत्तिजनक टिप्पणी के मामले में हाईकोर्ट ने सुनवाई 18 अगस्त तक टाल दी है। दरअसल अदालत ने प्रतिवादियों को 24 घंटे के भीतर अपने जवाब दर्ज कराने का निर्देश दिया है। मामला एलोपैथी को लेकर कथित रूप से गलत सूचना फैलाने से जुड़ा हुआ है। टोक्यो ओलंपिक के बाद पोलैंड में भारतीय खिलाड़ियों का जलवा बरकरार है। पोलैंड के वोक्रालो में खेली जा रही विश्व तीरंदाजी यूथ चैंपियनशिप में भारतीय तीरंदाजों ने शानदार प्रदर्शन करते हुए कुल 15 मेडल अपने नाम किए। इसमें 8 गोल्ड, 5 कांस्य और 2 सिल्वर शामिल है।
अफगानिस्तान में राष्ट्रपति भवन पर कब्जा कर तालिबान के प्रवक्ता शाहीन सुहेल CNN news 18 से बातचीत की है। इस दौरान उन्होंने भारत को अप्रत्यक्ष रूप से चेतावनी देते हुए कहा कि उम्मीद है कि भारत अपना रुख बदलेगा और तालिबान का समर्थन करेगा। कांग्रेस नेता पी चिदम्बरम ने पीएम मोदी की तरफ से स्वतंत्रता दिवस के मौके पर पहले की गई घोषणाओं का हवाला देते हुए ट्वीट में तंज कसा और कहा कि 15 अगस्त 2021 को पीएम मोदी ने 100 लाख करोड़ रुपए की गतिशील आधारभूत ढांचागत योजना की शुरुआत की है। अब देखना यह दिलचस्प होगा कि यह योजना कहां जाती है। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने चंपावत जिले के पवनदीप राजन को रियलिटी शो इंडियन आइडल जीतने पर बधाई दी। मुख्यमंत्री ने राजन को उत्तराखंड का सुपूत बताते हुए सोशल मीडिया में अपने पोस्ट में कहा, पवनदीप को इंडियन आइडल 2021 जीतने पर हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। तालिबान के कब्जे में आए अफगानिस्तान में भारतीयों को बचाने के लिए भेजी जा रही एयर इंडिया ने काबुल के लिए उड़ान भरने वाली एकमात्र विमान को रद्द कर दिया ताकि अफगानिस्तान के हवाई क्षेत्र से बचा जा सके। विमानन कंपनी ने यह कदम काबुल हवाई अड्डे के अधिकारियों द्वारा अनियंत्रित स्थिति घोषित करने के बाद उठाया। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने केंद्रीय टीम ने केरल में कोविड-19 स्थिति की समीक्षा करने के लिए सोमवार को दौरा किया। केरल में रविवार को कोविड-19 के 18,582 नए मामले सामने आए हैं, जो देश में दर्ज किए गए 32,937 मामलों के आधे से ज्यादा है। 75वें स्वतंत्रता दिवस को मनाने के लिए खादी और ग्रामोद्योग आयोग ने देश के 75 रेलवे स्टेशन पर प्रदर्शनी सह बिक्री स्टॉल की स्थापना की थी। बता दें कि इन प्रमुख स्टेशनों पर लगी खादी वस्त्रों की प्रदर्शनी 2022 तक उपलब्ध रहेगी। आज से भाजपा की जन आशीर्वाद यात्रा निकाली जाएगी। मोदी सरकार के 39 नवनियुक्त मंत्रियों द्वारा ये यात्रा निकाली जाएगी। सभी नवनियुक्त मंत्री अपने अपने प्रदेशों में 3 से 4 जिलों में इस यात्रा को लेकर जाएंगे, जिसके बाद 19 अगस्त से लेकर 21 अगस्त तक कैबिनेट मंत्री इस यात्रा को संभालेंगे। रक्षाबंधन को देखते हुए Indian Railway Catering and Tourism Corporation Rakshabandhan के मौके पर महिला यात्रियों को एक शानदार ऑफर दे रहा है। महिलाओं को सफर के दौरान किराए पर 5% कैशबैक मिलेगा। ध्यान रहे, ये ऑफर लखनऊ दिल्ली के साथ अहमदाबाद मुंबई रूट पर चलने वाली तेजस एक्सप्रेस में होगी। देश में कोरोना के मामले में गिरावट दर्ज की जा रही है। पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस के 32,937 नए मामले आए हैं। वहीं सक्रिय मामलों की संख्या 3,81,947 पर पहुंच गई है। एक्टिव केस का यह आंकड़ा पिछले साल यानी मार्च 2020 के बाद सबसे कम है। वहीं पिछले 24 घंटे में 417 लोगों की जान गई है। टीकाकरण के सिलसिले में भारत बायोटेक के योगदान और प्रयासों पर मैनेजिंग डायरेक्टर कृष्णा इल्ला ने कहा है कि कंपनी ने कोविड-19 के खिलाफ इंट्रानेजल वैक्सीन BBV154 को विकसित की है। नेजल वैक्सीन के बाद हम कोवैक्सीन के मिश्रण पर काम कर रहे हैं ताकि कोवैक्सीन 3 इम्यून रिस्पॉन्स पैदा कर सके। त्रिपुरा में अगरतला और बांग्लादेश में अखौरा को जोड़ने वाली रेलवे लाइन परियोजना का चल रहा निर्माण कार्य इस साल दिसंबर तक पूरा होने की उम्मीद है। इस बाबत त्रिपुरा के मुख्यमंत्री विप्लव कुमार देब ने कहा है कि अगरतला अखौरा रेल लिंक निर्माणाधीन है और साल 2022 तक इसके शुरू होने की उम्मीद जताई जा रही है।
स्वतंत्रता के 75वें वर्ष का जश्न मनाने के लिए गो फर्स्ट ने एक स्पेशल सेल की घोषणा की है, जिसमें मात्र 751 रुपए में आप हवाई सफर कर सकते हैं, जिसके तहत अब आप 17 अगस्त तक और 19 सितंबर से अगले साल 31 मार्च के बीच यात्रा के लिए फ्लाइट बुक करवा सकते हैं। देश के पूर्व प्रधानमंत्री और भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी का आज पुण्यतिथि है, लेकिन वाजपेयी के विचारों को आज भी याद किया जाता है। उनका कहना था कि छोटे मन से कोई बड़ा नहीं होता, टूटे मन से कोई खड़ा नहीं होता। लाखों केंद्रीय कर्मचारियों को जल्द ही राहत मिलने वाली है, क्योंकि मोदी सरकार उन्हें मिलने वाले अर्जित अवकाश की संख्या जल्द ही बढ़ा सकती है। मीडिया की खबरों में इस बात की चर्चा जोरों पर है कि मोदी सरकार आगामी 1 अक्टूबर 2021 से 300 छुट्टियां हर साल दे सकती है। पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने सोमवार को केंद्र सरकार से अफगानिस्तान के गुरुद्वारे में फंसे 200 सिखों समेत सभी भारतीयों को निकालने का आग्रह किया है और कहा है कि इनमें उनकी सरकार हर प्रकार की मदद देने के लिए इच्छुक है। एयर इंडिया की subsidiary company AI engineering services limited ने जूनियर एग्जीक्यूटिव फाइनेंस और असिस्टेंट सुपरवाइजर अकाउंट्स के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार airindia.in पर जाकर 28 अगस्त तक आवेदन भर सकेंगे। 5G network को लेकर के ग्लोबल इंटरनेट टेस्टिंग ओखला की एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत में कमर्शियल 5G के लॉन्च में 4G LTE network द्वारा वर्तमान में दी जाने वाली डाउनलोड स्पीड की तुलना में एवरेज डाउनलोड स्पीड को 10 गुना तक बढ़ाने की क्षमता बताई है। ऑनलाइन डिस्कशन फोरम रेडिट ने अपने मोबाइल ऐप के लिए एक नई वीडियो फीड की घोषणा की है। यह फीचर रेडिट के प्लेटफॉर्म को सिर्फ डिस्कशन से लेकर शॉर्ट फॉर्म वीडियो मेकिंग तक काम करवा सकती है, जो कि टिकटॉक वीडियो फॉर्मेट से काफी मिलता जुलता है। शेयर बाजार की शुरुआत आज सपाट हुई, लेकिन अंत में बाजार हरे निशान में बंद हुआ है। आपको बता दें, BSE Sensex आज 42 अंक की तेजी के साथ 55,479.74 पर खुला और थोड़ी ही देर में लाल निशान पर चला गया था। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है सिमरन सिंह, ओमकार सिंह, आनंद कुमार, हीरा लाल, सिफोन ठाकुर, गुड्डू कुमार, संतोष कुमार गुप्ता, राजीव कुमार, नुन्नू कुमार, शीला देवी, दिलीप कुमार, राकेश कुमार और अपना चैनल। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, अफगानिस्तान में तालिबान के कब्जे के बाद क्या भारत को तालिबान से बातचीत करने की पहल करनी चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।